हेलो दोस्तों, आइए स्टार्ट करते हैं आज की हमारी क्लास। आज की क्लास में हम करेंगे इम्पोर्टेंट हिस्ट्री का टॉपिक। आज हम करेंगे बौद्ध धर्म से संबंधित वन लाइनर क्वेश्चन। इससे रिलेटेड क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछे जाते हैं। हमने वीडियो में ऐसे क्वेश्चन लिए हैं जो एग्जाम में बार बार पूछे गए हैं या इनके पूछे जाने की संभावना है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध का जन्म स्थान कहाँ था? तो इनका जन्म कहाँ हुआ था गौतम बुद्ध का? ये कपिल वस्तु का लुम्बिनी नामक स्थान पर हुआ था। कहाँ हुआ था? कपिल वस्तु के लुम्बिनी नामक स्थान पे गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था? ये कब हुआ था? पाँच ईसा पूर्व में गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था। नेक्स्ट है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसे लाइट ऑफ एशिया के नाम से जाना जाता है? किसको कहा जाता है लाइट ऑफ एशिया? तो ये किसको कहा जाता है? महात्मा बुद्ध को जो है एशिया का प्रकाश कहा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा गया है। दोस्तों जैन धर्म से संबंधित क्वेश्चन भी हमने अपलोड कर दिए हैं, आप वो वीडियो भी देखिए। जैन धर्म से जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो वन लाइनर क्वेश्चन हमने लिए हैं। इसके अलावा हड़प्पा सभ्यता और सिंधु सभ्यता का भी एक अलग वीडियो बनाया हुआ है, वो भी आप जरूर देखिए। वैदिक सभ्यता का भी एक वीडियो बना के अपलोड किया हुआ है, आप उनको जरूर देखिए। उनमें हमने ऐसे क्वेश्चन लिए हैं जो एग्जाम में बार बार रिपीट होते हों, ये आपके लिए एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्ध ने कितने वर्ष की अवस्था में गृह त्याग किया था? कितने वर्ष की अवस्था में किया था? इन्होंने उनतीस वर्ष की अवस्था में गृह त्याग किया था। नेक्स्ट है, महात्मा बुद्ध ने तृष्णा की घटना को क्या कहा था? क्या कहा था? इन्होंने निर्वाण कहा था। नेक्स्ट है, महात्मा बुद्ध ने किसकी प्रमाणिकता को नकार दिया था? किसकी प्रमाणिकता को नकारा था इन्होंने? वेदों की प्रमाणिकता को नकारा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, महात्मा बुद्ध ने अपने उपदेश किस भाषा में दिए? किसमें दिए थे? ये पाली भाषा में इन्होंने अपने उपदेश दिए थे। नेक्स्ट है, महात्मा बुद्ध ने अपना प्रथम गुरु किसे बनाया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। ये बनाया था अलार कलाम को। कौन थे? गुरु अलार कलाम को जो इन्होंने अपना प्रथम गुरु बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा बुद्ध द्वारा दिया गया अंतिम उपदेश क्या था? क्या था इनका अंतिम उपदेश? ये था, सभी वस्तुएं शरणशील होती है, अतः मनुष्य को अपना पथ प्रदर्शक स्वयं होना चाहिए। ये इनका अंतिम उपदेश था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, सभी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है ये, एसएससी, रेलवे, इसके अलावा स्टेट एग्जाम सबके लिए इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है एग्जाम में। महात्मा बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? क्या था?
ये था सिद्धार्थ। क्या नाम था इनके बचपन का नाम? ये सिद्धार्थ था इनके बचपन का नाम। नेक्स्ट है, महात्मा बुद्ध के गृह त्याग की घटना क्या कहलाती है? क्या कहलाती है? ये कहलाती है महाभिनिष्क्रमण। क्या कहा जाता है गृह त्याग की घटना को? इसको महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है। एसएससी में पूछा गया क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट है, महात्मा बुद्ध की सौतेली माता का नाम क्या था? क्या था इनकी माता का नाम? ये था प्रजापति गौतमी। कौन थी इनकी सौतेली माता जिन्होंने इनका पालन पोषण किया था? ये थी प्रजापति गौतमी। नेक्स्ट है, महात्मा बुद्ध की माता का क्या नाम था? ये महामाया थी इनकी माता, जिनका जन्म देते ही देहांत हो गया था। नेक्स्ट है, गौतम बुद्ध के पिता का क्या नाम था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये है शुद्धोधन। कौन है गौ-, गौतम बुद्ध के पिता? ये शुद्धोधन। नेक्स्ट है, बौद्ध धर्म को अपनाने वाली प्रथम महिला कौन थी? कौन थी? ये इनकी माता थी। बुद्ध की माँ प्रजापति गौतमी ने, अ, जो है बौद्ध धर्म अपनाया था। नेक्स्ट है, बौद्ध साहित्य में प्रयुक्त संथागार शब्द का तात्पर्य क्या था? क्या था? राज्य संचालन के लिए गठित परिषद। क्या थी? संथागार क्या था? ये थी राज्य संचालन के लिए गठित परिषद। नेक्स्ट है, भारत से बाहर बौद्ध धर्म को फैलाने वाले सम्राट कौन थे? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये थे सम्राट अशोक। नेक्स्ट है, बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन थे? इंपॉर्टेंट है, गौतम बुद्ध जो है बौद्ध धर्म के संस्थापक थे। नेक्स्ट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बौद्ध धर्म के त्रिरत्न कौन से है? कौन से है? बुद्ध धम्म और संघ मिलकर क्या बनता है? त्रिरत्न है ये बौद्ध धर्म के। नेक्स्ट है, बुद्ध काल में वाराणसी क्यों प्रसिद्ध था? क्यों था? हाथी दांत के लिए ये प्रसिद्ध था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्ध काल में पत्थर का काम करने वाले क्या कहलाते थे? तो क्या कहा जाता था इनको? कोहक कहा जाता था। जो पत्थर का काम करते थे उनको कोहक कहा जाता था। नेक्स्ट है, बुद्ध ने कितने वर्ष की अवस्था में गृह त्याग किया था? ये इन्होंने 29 वर्ष की अवस्था में गृह त्याग किया था। नेक्स्ट है, बुद्ध ने अपने प्रथम उपदेश कहाँ दिया? कहाँ दिया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये सारनाथ में दिया था। प्रथम उपदेश है बुद्ध ने सारनाथ में दिया था। नेक्स्ट है, बुद्ध के बेटे का क्या नाम था? ये था राहुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्ध के प्रथम दो अनुयायी कौन थे? कौन थे? ये थे कालिक और तपासु, ये बुद्ध के प्रथम दो अनुयायी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्ध के प्रथम उपदेश देने की घटना को क्या कहा जाता है? जितनी भी घटनाएं हैं इंपॉर्टेंट हैं, इसको धर्म चक्र परिवर्तन कहा जाता है। नेक्स्ट है, बुद्ध के पांच शिष्यों के नाम क्या थे? क्या थे? ये कौंडिन्य, वप्पा, भादिया, असागी और महानामा, ये इनके पांच शिष्य थे बुद्ध के।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्ध के दूसरे गुरु का क्या नाम था? क्या था? ये रुद्रक इनके दूसरे गुरु थे। प्रथम गुरु कौन थे? ये अलार कलाम इनके प्रथम गुरु थे और दूसरे गुरु रुद्रक थे। नेक्स्ट है, बुद्ध की प्रथम मूर्ति कहाँ बनी हुई है? कहाँ बनी हुई है? ये मथुरा में बनी हुई है। नेक्स्ट है, बुद्ध का परिनिर्वाण स्थल कुशीनगर किस महाजनपद के अंतर्गत आता था? तो ये मल्ल गणराज्य के अंतर्गत आता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम बौद्ध संगीति का उद्देश्य क्या था? ये जितनी भी बौद्ध संगीतियां हैं सारी इंपॉर्टेंट हैं। तो प्रथम बौद्ध संगीति का उद्देश्य क्या था? बुद्ध के उपदेशों को दो पिटकों विनय पिटक और सुत्त पिटक में संकलित करना। कितने हैं पिटक? ये दो है, विनय पिटक और सुत्त पिटक। नेक्स्ट है, प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन किसके शासन काल में हुआ था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, एग्जाम में बहुत बार पूछा गया ये क्वेश्चन। प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन किसके शासनकाल में हुआ था? ये अजात शत्रु के शासनकाल में हुआ था। अजात शत्रु कौन था? ये हर्यक वंश का शासक था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम बौद्ध संगीति कहाँ, कब और किसकी अध्यक्षता में आयोजित हुई थी? किसकी अध्यक्षता में हुई थी और कहाँ हुई थी? ये राजगृह की सप्तपर्णी गुफा में आयोजित हुई थी। कब हुई थी? चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में। महाकश्यप जो है इसके अध्यक्ष थे। कौन थे? ये महाकश्यप की अध्यक्षता में ये जो संगीति आयोजित हुई थी। कहाँ हुई थी? ये राजगृह की सप्तपर्णी गुफा में। एग्जाम में पूछा जाता है कि सप्तपर्णी गुफा है वो कहाँ पर है, तो ये राजगृह में है। यहाँ पे प्रथम बौद्ध संगीति आयोजित की गई थी। नेक्स्ट है, पांच ब्राह्मणों को बुद्ध ने अपना शिष्य कहाँ बनाया था? ये उरुवेला में इन्होंने पांच ब्राह्मणों को अपना शिष्य बनाया था। नेक्स्ट है, द्वितीय बौद्ध संगीति किसके शासनकाल में हुई थी? द्वितीय बौद्ध संगीति के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आप देखिए इनको। द्वितीय बौद्ध संगीति है किसके शासनकाल में हुई थी? ये काला शोक के शासनकाल में हुई थी। काला शोक कौन था? ये शिशुनाग वंश का शासक था। नेक्स्ट है, द्वितीय बौद्ध संगीति का उद्देश्य क्या था? तो द्वितीय बौद्ध संगीति का उद्देश्य क्या था? अनुशासन को लेकर मतभेद के समाधान के लिए बौद्ध धर्म स्थापित करना। नेक्स्ट है, द्वितीय बौद्ध संगीति कहाँ, कब और किसकी अध्यक्षता में आयोजित हुई थी? इंपॉर्टेंट है, संगीतियां कहाँ आयोजित की गई, कब की गई और कौन इनके अध्यक्ष थे। तो द्वितीय बौद्ध संगीति कहाँ आयोजित की गई थी? ये वैशाली में की गई थी। प्रथम कहाँ की गई थी? राजगृह में की गई थी। और ये कब की गई थी द्वितीय? ये तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में सर्वकामिनी की अध्यक्षता में ये की गई थी।
नेक्स्ट है, तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन किसके शासनकाल में हुआ था? ये सम्राट अशोक के शासनकाल में हुआ था। ये मौर्य वंश का शासक था। नेक्स्ट है, तृतीय बौद्ध संगीति कहाँ, कब और किसकी अध्यक्षता में हुई थी? तो ये पाटलिपुत्र में हुई थी दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व में। मोगलीपुत्र तिस्स की अध्यक्षता में ये हुई थी। नेक्स्ट है, ज्ञान की प्राप्ति के बाद सिद्धार्थ को क्या कहा गया? क्या कहा गया? इनको गौतम बुद्ध कहा गया। जिस स्थान पर बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई वह स्थान क्या कहलाया? ये बोध गया कहलाया। नेक्स्ट है, चतुर्थ बौद्ध संगीति के उपाध्यक्ष कौन थे? कौन थे? ये अश्वघोष। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चतुर्थ बौद्ध संगीति के उपाध्यक्ष कौन थे? ये अश्वघोष थे। चतुर्थ बौद्ध संगीति के आयोजन का उद्देश्य क्या था? क्या था इसका उद्देश्य? इसके इसमें जो चतुर्थ बौद्ध संगीति में क्या हुआ था? बौद्ध धर्म का दो संप्रदायों में विभक्त हो गई थी। कौन कौन से थे? हीनयान और महायान में ये विभाजित हो गया था बौद्ध धर्म। नेक्स्ट है, चतुर्थ बौद्ध संगीति किसके शासनकाल में हुई थी? किसके शासनकाल में हुई थी? ये कनिष्क के शासनकाल में हुई थी। ये कुषाण वंश का शासक था। नेक्स्ट है, चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन कहाँ, कब और किसकी अध्यक्षता में किया गया? तो चतुर्थ बौद्ध संगीति है ये कश्मीर के कुंडलवन में आयोजित की गई प्रथम शताब्दी ईस्वी पूर्व में, और वसुमित्र की अध्यक्षता में जो है इसका आयोजन किया गया था। किसकी अध्यक्षता में? वसुमित्र की अध्यक्षता में। नेक्स्ट है, गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति किस रात्रि को हुई थी? ये वैशाख पूर्णिमा की रात को हुई थी। नेक्स्ट है, महात्मा बुद्ध की जन्म स्थली लुम्बिनी वन किस महाजनपद के अंतर्गत आती थी? किसके आती थी? ये कौशल महाजनपद के अंतर्गत आती है। कौन सा? लुम्बिनी। नेक्स्ट है, सिद्धार्थ का गोत्र क्या था? क्या था? गौतम इनका गोत्र था। नेक्स्ट है, सबसे अधिक संख्या में बुद्ध की मूर्तियों का निर्माण किस शैली में किया गया था? किसमें किया गया? गांधार शैली में जो है बुद्ध की मूर्तियों का निर्माण सबसे अधिक किया गया। नेक्स्ट है, वैशाख पूर्णिमा किस नाम से विख्यात है? तो ये बुद्ध पूर्णिमा के नाम से विख्यात है। नेक्स्ट है, कुल कितनी बौद्ध संगीतियों का आयोजन किया गया था? कितने का किया गया था? चार बौद्ध संगीतियों का आयोजन किया गया था। नेक्स्ट है, आजीविक संप्रदाय की स्थापना किसने की थी? तो ये किसने की थी? ये मखली को साल ने की थी। नेक्स्ट है, अशोक को बुद्ध धर्म में किसने दीक्षित किया? किसने किया था? इंपॉर्टेंट है, ये मोगली पुत्र तिस ने किया था।
नेक्स्ट है, इंपॉर्टेंट है, महाबोधि मंदिर या महान जागृति मंदिर कहाँ स्थित है? कहाँ है? ये बिहार में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौद्ध संरचना धामेक स्तूप कहाँ पर स्थित है? कहाँ पर है ये बौद्ध संरचना जो धामेक स्तूप है ये सारनाथ में स्थित है। नेक्स्ट है, विख्यात बोरोबुदुर मंदिर कहाँ स्थित है? ये इंडोनेशिया में स्थित है और ये संसार का सबसे बड़ा बौद्ध विहार है। कौन सा है? बोरोबुदुर, बोरोबुदुर मंदिर जो है इंडोनेशिया में है और संसार में सबसे बड़ा बौद्ध विहार है। नेक्स्ट है, क्षणिकवाद का प्रतिपादन किसने किया था? किसने किया? बुद्ध ने किया था। नेक्स्ट है, कौन सी गुफाएं बौद्ध धर्म, हिंदू धर्म, जैन धर्म के धार्मिक कला की सांस्कृतिक मिश्रण है? कौन सी है? ये एलोरा की गुफाएं हैं जो बौद्ध धर्म, हिंदू धर्म और जैन धर्म की धार्मिक कला की सांस्कृतिक मिश्रण है। एलोरा की गुफाएं हैं वो कहाँ पर है? ये औरंगाबाद में स्थित है और यहाँ पे बारह बौद्ध गुफाएं हैं, सत्रह हिंदू गुफाएं हैं और पांच जैन गुफाएं हैं। ये भी क्वेश्चन पूछा गया है एग्जाम में कि एलोरा की गुफाएं वो कहाँ पर है? औरंगाबाद में। इसमें बौद्ध गुफाएं कितनी है ये भी पूछा गया, बारह बौद्ध गुफाएं हैं, सत्रह हिंदू गुफाएं हैं और पांच जैन गुफाएं हैं। इंपॉर्टेंट है, सारा का सारा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये एक एक पॉइंट इसका इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, बौद्ध शिक्षा का केंद्र था, कौन सा था? ये विक्रमशिला जो है बौद्ध शिक्षा का केंद्र था। किस शासक ने बौद्ध हेतु विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। किस शासक ने बौद्ध हेतु विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी? ये धर्मपाल ने की थी। नेक्स्ट है, इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछा गया है, अलार कलाम कौन थे? कौन थे? ये बुद्ध के एक गुरु थे। नेक्स्ट है, बौद्ध द्वारा भिक्षुणी के रूप में स्त्रियों के प्रवेश की अनुमति किसके आग्रह पर दी गई थी? किसके आग्रह पर? ये आनंद के आग्रह पर दी गई थी, ये इनका एक शिष्य था। नेक्स्ट है, बुद्ध धम्म संघ मिलकर बनते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया है, तो ये त्रिरत्न बनते हैं। नेक्स्ट है, निरंजन नदी के तट पर कौन सा स्थल स्थित है? कौन सा है? बोध गया है, वो कौन सी नदी के तट पर है? ये निरंजन नदी के तट पर स्थित है। इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, शून्यता का सिद्धांत देने वाले बौद्ध दार्शनिक है कौन है? ये है नागार्जुन। नेक्स्ट है, भारत का सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप स्थित है, कहाँ पर स्थित है? ये बिहार के चंपारण जिले में स्थित है। नेक्स्ट है, सारनाथ में बुद्ध का प्रथम प्रवचन कहलाता है, क्या कहलाता है बुद्ध का प्रथम प्रवचन? ये धर्म चक्र परिवर्तन कहलाता है।
नेक्स्ट है, बौद्ध के पवित्र अवशेषों पर निर्मित गुंबदाकार छतनुमा अर्धगोलाकार संरचना को क्या कहते हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्या कहते हैं इसको? स्तूप कहा जाता है। जो बौद्ध के पवित्र अवशेषों पर जो गुंबद निर्मित गुंबद गुंबदाकार छतनुमा अर्धगोलाकार संरचना को क्या कहते हैं? स्तूप कहते हैं। सप्तपर्णी गुफा कहाँ स्थित है? इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछा गया है, ये राजगृह में स्थित है। इसमें क्या हुआ था? प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजित किया गया था। नेक्स्ट है, भारतीय कला का कौन सा स्कूल ग्रेको रोमन बौद्ध आर्ट के नाम से भी जाना जाता है? कौन सा है? ये गंधार कला स्कूल है। तो ये हमारा आज का वीडियो था, आपको ये कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो इसको लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में इसको शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू.